हेलो दोस्तों, कैसे हैं? गुड मॉर्निंग। मैं Rohit Mishra, JBB Vlog में आप सबका स्वागत है दोस्तों। तो दोस्तों, हमारे बहुत से कैंडिडेट्स हमसे ये सवाल कर रहे हैं कि आप सिलेबस नहीं बताते हैं असम राइफल का, सिलेबस नहीं बताते। अरे भाई, मैंने बताया है, आप लोग मेरे वीडियो को नहीं देख रहे हैं, आप मेरे वीडियो को पूरा वॉच नहीं कर रहे हैं। अगर आप मेरे वीडियो को पूरा वॉच करते हैं तो आपको समझ में आता कि मैं असम राइफल का प्योर जो सिलेबस है, प्रीवियस पेपर, वो सब ऐसे तो देता नहीं है सब कि मतलब आप भी देखे होंगे कि नोटिफिकेशन पे है नहीं कि सिलेबस क्या आएगा क्या नहीं। इससे पहले हमारे जितने भी पुराने दोस्त हैं, मित्र थे, वो बताए मेरे को कि इसमें से ऐसे आएगा, इसमें से ऐसे आएगा। तो हम हम भी क्या कर सकते हैं दोस्तों, हम भी अपना तैयारी कर रहे हैं, हम भी एक एडिटोरिया का करंट अफेयर्स पढ़ रहे हैं और टेलीग्राम से भी पढ़ाई कर रहे हैं। और रहा सवाल, तो ये देख सकते हैं लूसेंट जो नया वाला है, ये भी लूसेंट से हम अपना दिन रात पढ़ाई कर रहे हैं। थोड़ा बहुत मैथ भी तैयारी करते हैं और रीजनिंग का भी तैयारी करते हैं। तो सबसे महत्वपूर्ण चीज ये हो गया दोस्तों कि मैथ रीजनिंग तो ये एक मतलब हो गया ना कि ये नेसेसरी है, और सबसे उसमें टफ ये हो गया कि जिस बंदे के लिए इंग्लिश स्ट्रोंग है, इंग्लिश 25 इंग्लिश आएगा उसमें, इसमें कोई नहीं है, इसमें 25 इंग्लिश आएगा दोस्तों, क्योंकि आप एजुकेशन, सॉरी दोस्तों माफी चाहता हूं, आप हौलदार बनने जा रहे हैं। एक सिपाही, अगर एक सिपाही भर्ती होता है तो उसको हौलदार बनने में आपको पंद्रह, बारह से पंद्रह साल लग जाता है। कोई कोई तो होता है कि हौलदार के लिए रैंक आता है और हौलदारी रैंक लेकर रिटायर भी आ जाता है। तो दोस्तों हॉल हेड कांस्टेबल बनना कोई बड़ी बात नहीं, मतलब कोई छोटी बात नहीं है, क्योंकि हेड कांस्टेबल एक अपने आप में रखता है मैंने, क्योंकि आप अगर सिपाही में घिसते रहिएगा तो पंद्रह साल तक के बाद ही आप हेड कांस्टेबल बनिएगा, और आप ये है कि आप डायरेक्ट हेड कांस्टेबल बनने जा रहे हैं, तो क्वेश्चन थोड़ा टफ रहेगा दोस्तों। पच्चीस नंबर इंग्लिश आएगा। देखिए पच्चीस नंबर में इंग्लिश में क्या क्या आ सकता है, पैसेज तो आएगा दस नंबर, मतलब हम और भी क्लर्क का एग्जाम दिए, आर्मी के क्लर्क का भी एग्जाम दिए, तो ऐसा मतलब मेरे साथ भी हुआ है कि पैसेज भी आएगा, एंटोनिम आएगा, सिनोनिम, उसके बाद फिलिंग द ब्लैंक्स, नरेशन भी। तो इस सब के लिए आप थोड़ा सा इस सब पे इंग्लिश पर ज्यादा फोकस दीजिए। और हमारे बिहार के खास करके लड़के के लिए हम बता रहे हैं, कैंडिडेट्स के लिए, मतलब ऐसे नहीं है कि खास बिहार के लिए, लेकिन कुछ बिहार के लिए कि बिहारियों का कुछ सुनते हैं ना कि बिहार के लड़के कुछ शुरू से ही मतलब इंग्लिश कमजोर रहती है। जैसे मैं अपने आप को ले रहा हूँ दोस्तों, ऐसा नहीं है कि मैं एक पढ़ने में बहुत तेज हूँ, लेकिन मैं मैं बता रहा हूँ कि मैं भी इंग्लिश में ज़्यादातर नहीं, लेकिन फिर भी थोड़ा सा वीक हूँ, अपना तैयारी कर रहा हूँ। अब देखते हैं कि क्या होता है क्या नहीं। और रीजनिंग है, तो रीजनिंग तो ऐसा नहीं है कि रीजनिंग मतलब बहुत से लड़के को समझ में नहीं आता है कि रिलेशन वाले नहीं बना पाते हैं जल्दी, और ये होता है कोडिंग डिकोडिंग वाला आता है, ये सब कोई नहीं, यही सब आएगा, ज़्यादातर नहीं आएगा। पहले रहता था कि हेड कांस्टेबल में, हवलदार में क्लर्की एप्टीट्यूड आता था कि आप इसमें है गलती है, कोई चार को ऑप्शन दिया है, इसमें अगर सेम ये कर दिए, ये पाता है, तो ये सब भूल जाइए। अब पहले आता था लेकिन अब ये सब नहीं आ रहा है दोस्तों। पहले जी के जी एस आता था इतिहास में कि बौद्ध धर्म कौन सा प्राचीन वेद है, ये है वो है, मतलब, लेकिन अब ये सब नहीं आ रहा है। उसको निचोड़ के, उसके अंदर के निचोड़ के ऐसे दे रहे हैं सब। तो आप लोग पढ़े भी ना तो एकदम पूरा निचोड़ के ही पढ़ाई करें, क्योंकि एक भी सवाल छूटना नहीं चाहिए। पहले तो नेगेटिव मार्किंग नहीं था, लेकिन अब सुन रहे हैं कि नेगेटिव मार्किंग भी है, वही चार पे एक है, जीरो पॉइंट ट्वेंटी फाइव। तो हमें नेगेटिव मार्किंग से कोई लेना देना नहीं है दोस्तों। अगर मेरे, अगर मुझे कंफर्म है तो मैं वहीं टच करूंगा, अगर नहीं है तो नहीं टच करूंगा, क्योंकि टोटल सीट बिहार के लिए बीस है और उत्तर प्रदेश में तो सबसे ज़्यादा अधिकतर नागालैंड के लिए सीट है। मैं अभी प्रॉपर हेड कांस्टेबल के लिए बात कर रहा हूँ, हवलदार के लिए, असम राइफल। तो दोस्तों अगर हमारे बीच में कहना पड़ रहा है कि अगर हमारे चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इससे भी मैं आपको हर चीज़ वीडियो के माध्यम से मैं आपको बता बातें बताते रहेंगे और जानकारियां भी देते रहेंगे दोस्तों। इसके पहले फिर अभी ट्रेडमैन लोग फिजिकल निकाल रहा है, अभी स्टार्ट होगा, अभी नहीं मतलब इसके बाद जनवरी के बाद। तो वो लोग अगर ट्रेडमैन अगर हो रहा है तो उसको के भी बारे में हम जानकारी देंगे। और तमाम हमारे दोस्त भी मतलब हैं और हमारे भाई साहब भी हैं, वो ट्रेडमैन में जाएंगे। तो ये तो हो गया। मैथ भी, मैथ्स को भी कम मत समझिए, percentage loss, percentage profit and loss, ये सब। और ट्रेन वाला, तो ट्रेन वाला में तो एक दो आ ही जाता है कि मतलब ये इतने स्पीड चले तो वो कितने स्पीड, मतलब वो कितने देर में पहुंचेगी, तो ये सब ऐसा है सब। उसके बाद समर्थक लोग ऐसे, मतलब ऐसा नहीं है कि मजबूत देगा मैथ, थोड़ा नॉर्मल देगा, लेकिन नॉर्मल भी नहीं देगा, मीडियम क्लास का मैथ भी रहेगा। और जीके जीएस करंट अफेयर्स, तो दोस्तों सबसे महत्वपूर्ण चीज है कि आजकल के दोस्तों का है कि करंट अफेयर्स नहीं पकड़ा पा रहा है। मैंने तुरंत इससे पहले मैंने बिहार दरोगा का एग्जाम दिया था, तो मुझसे करंट अफेयर्स पकड़ा नहीं गया। पंद्रह करंट अफेयर्स था, सेकंड पाली में मेरा एग्जाम था, लेकिन मेरा सेकंड पाली में होने का मतलब मैं छः से मैंने पंद्रह में से पाँच छः ही पकड़ पाया। और होता है ना कि दो ऑप्शन, धूप मतलब मैं पूर्ण रूप से बिहारी हूँ और बिहार की भाषा धूप पुछ लगा रहता है कि मैंने कौन मारी, ये भी मार सकते हैं, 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 लेकिन ऐसे तो कोई जोड़ेगा नहीं, काउंट नहीं करेगा। तो दोस्तों अब देखते हैं क्या होता है। मेरा टोटल, मैंने सही टोटल 55 टच किया है, 55 मैंने टच किया है सही। उसके बाद जो दो रहता है ना, उसके बाद मैंने पंद्रह मतलब पंद्रह के अठारह को ऐसे रंग दिया है कि अब देखते हैं क्या होता है, रिजल्ट आता है कि नहीं। मतलब छूना भी गलत था क्योंकि इसमें भी नेगेटिव मार्किंग था। तो दोस्तों मैंने भी बता दिया। तो इसमें से करंट अफेयर्स आप पढ़िए पूरा, और करंट अफेयर्स मन लगा के पढ़िए, और इंग्लिश भी पढ़िए क्योंकि इंग्लिश इसमें सबसे महत्वपूर्ण चीज है। और रहा कंप्यूटर का सवाल, तो कंप्यूटर भी इसमें या कि कम जीके जीएस में भी कंप्यूटर आ सकता है। आप देख सकते हैं कि दोस्तों कि एस नहीं कि इंग्लिश में जीके जीएस में कंप्यूटर आ सकता है, उसमें भी पांच छह कंप्यूटर का मतलब जो सवाल है ना वो लोग लगा देगा, जो सेट जो सेटर है। सेटर के मतलब ये नहीं जो मतलब पेपर सेट करता है कि मतलब एग्जाम देने, और सब सेट सेटर मत समझिएगा। तो दोस्तों मैंने तो ये बताया असम राइफल क्लर्क हवलदार के लिए। और और हमारे बहुत से दोस्तों हैं कि मतलब बोलते हैं कि टाइपिंग टाइपिंग के बारे में, और टाइपिंग सर मेरा घर पे इतना हो रहा है तो मैं वहां पर जाके मेरा कितना होगा। अरे भाई कितना होगा क्या, आपके मन में लगन है ना, दिल में लगन है ना कि मैं ये कर सकता हूं, तो आप करिए। मेरा घर पे 46 हो रहा है तो मैं क्या सर वहां पर जाके सिलेक्ट हो जाऊंगा? तो भाई मैं ऐसे कैसे कर सकता हूं कि आप सिलेक्ट हो जाओगे? आपकी मेहनत के ऊपर डिपेंड करता है कि आपने कैसे वर्ड किया, आपने कैसे वर्ड को टच किया, मतलब टाइप किया। आपके यहाँ पर होता है ना कि पहले मैं भी एक सीआरपी का दिया था दोस्तों, तो मैंने रिजल्ट निकल गया था, टाइपिंग निकला था, लेकिन मेरा क्या हुआ था कि इसी दिन मतलब जनवरी में मेरा टाइपिंग था और मेरा लगा हाथ पैर कांपने, मैंने एक ज्यादा गलती कर दिया था दोस्तों, सॉरी सॉरी उन्नीस मेरा ज्यादा गलती हो गया था। तो इसमें साफ लिखा रहता है कि 350 वर्ड में सत्रह साढ़े सत्रह गलतियां माफ रहती है हर मतलब क्लर्क में, जिसका अगर 30 का स्पीड हिंदी और 35 का इंग्लिश मांग दिया हो तो। तो इससे घबराना नहीं है, आप जाइए ना, आपको मैटर थोड़े नहीं दिया जा रहा है कि आप पेज पर आपको ऐसे मैटर दे दिया जाएगा कि आपको ऐसे पेज पर मैटर दे दिया जाएगा कि आप इस पे लिखा रहता है, इस पे लिखा रहता है कि आप इसको कीजिए, तो ऐसा नहीं है कि आप इस पे। और देखिए दोस्तों बता दे, दे रहे हैं कि मतलब अधिकतर लड़के सबका रहता है कि क्या हम पर वहां पर कैसा मैटर मिलता है। तो दोस्तों मैं बता दे रहा हूँ आपको, वन सेकेंड माफी चाहता हूँ। तो ऐसे रहता है, हिंदी हो या इंग्लिश हो, ऐसे रहता है लाइन बाय लाइन में कि आप ऐसे कीजिए ऐसे कीजिए, तो ये गलत बात है, ऐसा नहीं है। वहां पर बिल्कुल सॉफ्टवेयर पे टाइपिंग हो रही है, जो अगर अच्छा से बंदा मेहनत किया होगा उसका जरूर सिलेक्शन होगा। और दोस्तों मैं भी ये भी बता दे रहा हूं कि देखिए इसमें भी साफ साफ मैं दिखाई दे रहा हूं, देखें वीडियो के माध्यम से देखिए दोस्तों, आप देख सकते हैं कि देखिए लिखा है, अगर मान लीजिए अगर यही इंग्लिश में वर्ड लिखा रहता, जैसे मैं अभी हिंदी में बताना देना चाहता हूं कि कानून के शासन से आप क्या समझते हैं, एक उदाहरण देकर समझाइए, फिर आपको इंटर दबा देना है दोस्तों। क्या करना है कि ये जो वर्ड वन जो आपको दिखाई दे रहा है इसको पूरा करने के बाद आपको इंटर दबा देना है। और फिर दूसरा करने के बाद, और हाँ कोई भी अगर गलत वर्ड होगा दोस्तों तो ये हाईलाइट नहीं होगा, ये हाईलाइट नहीं होगा दोस्तों। और ये देखिए, फिर भारत में कानून बनाने की प्रक्रिया की मुख्य बातों को अपने शब्दों में लिखिए, फिर इंटर दबाना है। ये लिखने के बाद फिर इंटर दबाना है दोस्तों। तो आपको मैंने ये अगर समझने वाले लड़के रहेंगे तो जरूर समझ जाएंगे और वहां पर जाके अपना बहुत अच्छा से मेहनत करेंगे। अगर वहां पर जाने पर नहीं, मतलब घर पे जो मेहनत किए उनका पूरा फाइनल सिलेक्शन। और मैं हमारे एक रिलेशन का लड़का था, मेरा नाम rohit mishra हुआ, और उसका मेरे मामा का लड़के का, मेरे मामा के लड़के हैं, वो दूर के लगेंगे लेकिन मेरे मामा का लड़का है पंकज कुमार मिश्रा दोस्तों। तो वो सारी फिजिकली जो था, फिजिकल पीएचटी पीटी पास कर लिया, टाइपिंग के लिए। तो बोला कि भैया मैं पास कर जाऊंगा। हम बोले यार जाओ तुम पास करना। भाई उसका तो तीन, मैं उसका भी इस वीडियो के मतलब उसका भी जो उ, उसने भेजा है मैं उसका भी दिखाऊंगा। वो तीन सौ उनचास, तीन सौ नब्बे, सॉरी तीन सौ उनचास वर्ड मारा है दोस्तों। समझ जाइए कि एक वर्ड के चलते वो छट गया बंदा, चौंतीस पॉइंट नाइनटी। समझते हैं कैसा फील होता है कि एक पॉइंट के लिए लड़के अगर छट जाए तो उसके दिल पे क्या बीतता है, दिल पे नहीं उसके मेहनत पे क्या बीतता है, उसके माँ बाप वाले क्या सोचते होंगे कैसे के है। लेकिन फिर भी वो बंदा बोला कि नहीं भैया मैं फिर अगले बार जाऊंगा और मेहनत करूंगा। तो ऐसा अगर मन में अगर निश्चय कर लिया लड़का सब तो पक्का सिलेक्ट होगा। ऐसा नहीं है असम राइफल हर साल वैकेंसी आती है, ये सब नहीं है कि सीआरपी पांच साल निकाल नहीं रहा है, बीएसएफ नहीं निकाल रहा है, आईटीबीपी नहीं निकाल रहा है। आईटीबीपी 2018 के बाद अभी कहाँ वैकेंसी आया, नहीं आया। सीआरपी अभी कहाँ आया, नहीं आया। 2016 के बाद अभी सीआरपी हेड कांस्टेबल क्लर्क का वैकेंसी आया, नहीं आया। बीएसएफ 2016 में आया था हेड कांस्टेबल का, लास्ट में नहीं आया। असम राइफल एक ऐसा मतलब भर्ती बोर्ड है वो हर साल कोरोना के चलते दो साल नहीं निकाला, लेकिन हर साल वैकेंसी निकालता है, ज्यादा हो या कम हो लेकिन हर साल निकलता है। तो दोस्तों इससे निराश नहीं होना है। असम राइफल की आप तैयारी कीजिए क्लर्क का और हेड कांस्टेबल का। असम राइफल को जो भी हमारे दोस्त कैंडिडेट्स हैं उन लोगों से मैं बोलता हूं कि तहे दिल से मैं उन लोगों का स्वागत करता हूं जो टाइपिंग निकाला है, और जो नहीं निकाला है वो भी रगड़ के मेहनत कीजिए, रगड़ के टाइपिंग कीजिए।
हम भी अपना रगड़ के ही क्लास कर रहे हैं। और आप लोगों के माफी चाहता हूं, आप लोगों को वीडियो बनाने के लिए, मतलब आप लोगों को मोटिवेट करने के लिए मैंने ये वीडियो बनाया कि रिटर्न की तैयारी, मैं भी रिटर्न की तैयारी जबरदस्त कर रहा हूं, ऐसा नहीं है कि नहीं कर रहा हूं। कोई भी चाहते, कोई भी चाहेगा कि मेरा लड़का, माँ बाप चाहेगा कि मेरा लड़का भर्ती हो जाए। आप समझ सकते हैं कि भर्ती आजकल ट्रेंड पे चल रहा है ना कि सरकारी नौकरी, सरकारी नौकरी नहीं रहेगा तो कोई वैल्यू नहीं है। आपके पास अगर बीस बीघा खेत है ना, और आपके पास अगर, आपके पास अगर जॉब है, अगर मेरे पास अगर बीस बीघा खेत है तो कोई वैल्यू नहीं है। आप सरकारी नौकरी वाले का वैल्यू है आज के डेट में। कोई भी अपना लड़की, सब सब बोलता है कि हमको सरकारी लड़के वाले ही चाहिए, हम शादी करेंगे, कोई भी अपना लड़की नहीं देना चाहता है। तो इसलिए ऐसा मेहनत करो, इतना रगड़ के मेहनत करो कि सब शब्द नहीं आए। ठीक है दोस्तों, माफी चाहता हूं, थोड़ा सा बहानाओं में, भावनाओं में बह गए थे। तो दोस्तों आप रगड़ के मेहनत करिए और फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।